हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं punjab KEsari Navodaya Times TV और एक बार मैं फिर से हाजिर हूं TV से Bollywood तक की ताज़ा तरीन खबरों के साथ। बिग बॉस के फेवरेट कपल सिद्धार्थ और शहनाज एक बार फिर से साथ में नजर आने वाले हैं। जी हां, Bigg boss 13 के बाद से ही सिद्धार्थ और शहनाज को एक साथ देखने की सोशल मीडिया पर लगातार मांग चल रही है। तो ये खबर आपके लिए किसी खुशखबरी से कम नहीं होने वाली है। दरअसल एक अवार्ड शो में सिद्धार्थ और शहनाज एक साथ नजर आएंगे और इस बात की जानकारी सोशल मीडिया पर उन्होंने खुद ही दी है। तो वहीं Bigg boss 13 के कंटेस्टेंट आसिम रियाज भले ही बिग बॉस की ट्रॉफी अपने नाम ना कर पाए हों, लेकिन बिग बॉस के बाद उनकी एक नई जिंदगी की शुरुआत हो चुकी है। दरअसल आसिम रियाज Bollywood एक्ट्रेस जैकलिन के साथ एक म्यूजिक वीडियो में सामने आने वाले हैं। इस वीडियो की शुरुआत जैकलिन और आसिम ने साथ में मिलकर कर दी है। दोनों कलाकार इस वीडियो की तैयारी में लगे हुए हैं, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई है। दिल्ली में चल रहे तनाव पर जहां Bollywood के लगातार रिएक्शन आ रहे हैं, तो वहीं हाल ही में bollywood actor zeeshan ayyub ने justice s muralidhar के ट्रांसफर पर सोशल मीडिया पर अपना गुस्सा जाहिर किया है। zeeshan ayyub ने सोशल मीडिया पर ट्वीट कर कहा है कि जैसे कि जस्टिस का ट्रांसफर हुआ है, उससे साफ नजर आता है कि सरकार को दंगे और मौतों से कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा। बॉलीवुड एक्टर Konkona सेन अपनी फिल्मों से ज्यादा अपनी निजी लाइफ को लेकर चर्चा में बनी रहती हैं। लंबे समय से बॉलीवुड एक्टर Konkona सेन और उनके पति रणवीर शौरी के बीच में कुछ ठीक नहीं चल रहा था, तो हाल ही में ये खबर सामने आई है कि दोनों ने तलाक लेने का फैसला ले लिया है। बधाई और पंगा जैसी ब्लॉकबस्टर में अपने अभिनय से सबका दिल जीतने वाली neena gupta आजकल सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं। दरअसल neena gupta ने अभी हाल ही में सोशल मीडिया पर अपने सामान के साथ एयरपोर्ट पर एक फोटो साझा किया है, जिसमें उन्होंने कैप्शन में लिखा है कि अगर 3 बार आपकी आईडी को चेक किया जाए तो समझ लीजिए अभी आप फेमस और सक्सेसफुल नहीं हुए हैं। तो ये थी TV और Bollywood से जुड़ी कुछ खास अपडेट। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए मेरे साथ punjab KEsari Navodaya Times TV.